तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण और एक बहुत ही बेहतरीन टेबलेट के बारे में, जिसका नाम है Zerodol SP. इसे सिप्ला कंपनी बनाती है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Zerodol SP को किन किन प्रॉब्लम यानी कि समस्या में ले सकते हैं और इसको कब नहीं ले सकते हैं। तो फ्रेंड, किसी भी दवा के बारे में ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि उस दवा को किस केस में नहीं लेना है, वरना वो हमारे लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो फ्रेंड, एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, हमारा Zerodol SP जो टेबलेट रहता है वो तीन साल्ट से मिल के बना रहता है। पहला जो रहता है वो से एम जी एसाइक्लोफेनिक रहता है, और जो दूसरा रहता है वो तीन सौ पच्चीस एम जी पैरासीटामॉल रहता है, और जो तीसरा रहता है वो पंद्रह एम
सेरेटियोपेप्टिडेज़ एंजाइम रहता है।
तो फ्रेंड, जो सौ एम जी एसाइक्लोफेनिक रहता है, अगर हमारे शरीर में कहीं पे भी चोट लग जाता है तो वहाँ पे वो न तो स्वेलिंग होने देगा और न ही वहाँ पे दर्द होने देगा, ठीक है। और जो दूसरा साल्ट रहता है तीन सौ पच्चीस एम जी पैरासीटामॉल, वो हमारे शरीर के टेम्परेचर को मेंटेनेंस रखता है, यानी कि हमें वो बुखार नहीं लगने देता है जब हमें चोट लगता है। और जो हमारा तीसरा कॉम्पोजिशन रहता है पंद्रह एम जी सेरेप्टियोटेज, वो एक एंजाइम रहता है। हमारे शरीर में अगर कहीं पे स्वेलिंग हो भी जाता है तो वो इसको कम करने का काम करता है, यानी कि वो हमारे स्वेलिंग को कम कर देता है। तो अब एक एक करके बात कर लेते हैं कि Zerodol SP को कौन कौन से केसों में यूज कर सकते हैं या ले सकते हैं। तो हमारे शरीर के किसी भी बोन्स या जॉइंट में अगर अचानक बहुत तेज़ी से दर्द होने लगे तो उस केस में हम लोग Zerodol SP ले सकते हैं, और डॉक्टर भी वो ऐसे केस में Zerodol SP को प्रिस्क्राइब करते हैं। और ऐसे केस में Zerodol SP बहुत ही जल्दी से रिलीफ देता है। अब चलिए अगले पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं कि Zerodol SP और कौन कौन से केसों में ले सकते हैं। तो फ्रेंड, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है टीथ पेन यानी कि दांत दर्द। तो कभी भी किसी बूढ़े या जवान या किसी लेडीज को अचानक दांतों में बहुत ज़ोरों से दर्द होना शुरू हो जाए तो उस केस में भी हम लोग Zerodol SP का सेवन कर सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि हार्ड वर्क करने के बाद या कमजोरी हो जाने की वजह से हमारे मसल्स में पेन हो जाता है, यानी कि जो जोड़ों के बगल में हार्ड मसल्स होते हैं वहाँ पे भी दर्द होना शुरू हो जाता है। तो इस केस में भी हम लोग Zerodol SP ले सकते हैं और डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करता है ऐसे केस में Zerodol SP को लेने। तो फ्रेंड, हमारा अगला पॉइंट है ईयर इन्फेक्शन या ईयर पेन। तो कभी-कभी हमारे कान में चोट लगने की वजह से बहुत ज़ोरों से दर्द होना शुरू हो जाता है, तो उस केस में भी हम लोग Zerodol SP को ले सकते हैं। और कभी-कभी हमारे कान में उंड यानी कि फोड़े हो जाते हैं या वायरस बैक्टीरिया के इन्फेक्शन हो जाते हैं, तो इस केस में भी हम लोग Zerodol SP को ले सकते हैं और डॉक्टर भी लिखते हैं ऐसे केसों में Zerodol SP को यूज करने का। तो फ्रेंड, अपना नेक्स्ट पॉइंट है स्वेलिंग। तो फ्रेंड, कभी-कभी हमें बहुत ज़ोरों से चोट लग जाता है या कभी-कभी हम लोग गिर जाते हैं, तो उस केस में हमारे पैरों या हाथों या शरीर के किसी भी पार्ट में स्वेलिंग हो जाता है, तो उस केस में हम लोग इसका यूज करते हैं तो हमारा दर्द और स्वेलिंग दोनों ख़त्म हो जाता है।
और फ्रेंड अगर जिस इंसान को चोट लगे उसके तुरंत 10 मिनट के अंदर वो Zerodol SP खा ले तो उसके पैर में न तो स्वेलिंग होगा और न ही दर्द होगा, क्योंकि फ्रेंड Zerodol SP में पाया जाता है एसाइक्लोफेनेक और वो होता है non steroidal anti inflammatory category का, और उसका मतलब ये होता है कि वो न तो इन्फ्लामेशन होने देगा और न ही दर्द होने देगा। तो फ्रेंड हमारा नेक्स्ट पॉइंट है थ्रोट इन्फेक्शन, यानी कि लेरेंगाइटिस जैसी कोई भी बीमारी हो जिसमें हमारे गले में इन्फेक्शन हो जाए तो उस केस में भी हम लोग Zerodol SP का सेवन कर सकते हैं या ले सकते हैं। और जैसे ही हम लोग Zerodol SP का सेवन करेंगे तो ये हमारे गले में दर्द के साथ साथ स्वेलिंग को भी कम कर देगा और हमारे गले में बढ़ते हुए इन्फेक्शन को भी रोक देगा। किसी इंसान के गले में इन्फेक्शन रहता है तो ज़्यादातर डॉक्टर भी Zerodol SP ही लिखता है। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वायरल फीवर। तो अगर किसी भी इंसान को ज़्यादा दिन से वायरल फीवर है तो उस केस में भी वो Zerodol SP का सेवन कर सकता है, यानी कि ले सकता है। Zerodol SP हमारे शरीर से बुखार और दर्द को तो कम करेगा ही करेगा, साथ ही साथ वायरल इन्फेक्शन को भी कम कर देगा। इसके वजह से Zerodol SP भी लिखते हैं डॉक्टर वायरल फीवर के केस में। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है हेड इच, यानी कि किसी इंसान के सर में अचानक बहुत ज़ोरों से दर्द होने लगे, चाहे वो लेडीज हो या जेंट्स हो, तो उस केस में भी वो Zerodol SP का सेवन कर सकता है। Zerodol SP के सेवन करते ही उसे बहुत जल्द राहत मिलना शुरू हो जाएगा। तो अपना नेक्स्ट पॉइंट है गर्ल पीरियड पेन, यानी कि किसी भी लड़की को पीरियड के दौरान कमर या पेट में बहुत ज़ोरों से पेन है, यानी कि दर्द है, तो उस केस में भी Zerodol SP का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि Zerodol SP में पाया जाता है एसाइक्लोफेनेक जो कि दर्द से बहुत जल्द राहत देगा। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है ब्लड क्लॉटिंग, यानी कि किसी इंसान के शरीर में कहीं पे भी चोट लग के अगर ब्लड जम जाए तो उस केस में हम लोग भी Zerodol SP का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पाया जाने वाला एसाइक्लोफेनेक पैरासीटामॉल और वो सेरेप्टिटेज एंजाइम दोनों मिलके ब्लड क्लॉटिंग को आसानी से ब्लड क्लॉटिंग से राहत दिला देता है। और अगर किसी इंसान को बहुत तेज़ चोट लगे तो अगर हम लोग Zerodol SP पहले ही दे दें तो ये ब्लड क्लॉट नहीं होने देगा। आप सभी Zerodol SP का सेवन करने से पहले डॉक्टर से राय ज़रूर ले लें।